DUMKA जिला के जरमुंडी प्रखंड में किसानों को सरकारी दर पर खाद नहीं मिल रहा है। किसानों का कहना है कि जिस खाद का मूल्य दो सौ पैंसठ है, वह 400 में बेचा जा रहा है। जिला परिषद सदस्य चंद्रशेखर यादव का कहना है कि पूरे jharkhand में एक खास व्यक्ति को खाद वितरण की ज़िम्मेदारी दी गई है, जिस कारण से मूल्य निर्धारित कर छोटे दुकानदारों को खाद दिया जा रहा है, जिसका परिणाम इन किसानों को झेलना पड़ रहा है।
news की टीम जरमुंडी विधानसभा के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के क्षेत्र में पहुंची हुई है और यहाँ की समस्या लोगों से जानेंगे कि आ, खाद को लेकर, सिंचाई को लेकर और भी कई ऐसी समस्या है जो कि किसानों के हित में काम करनी चाहिए। आ, पूरे मसले में बात करने के लिए चंद्रशेखर जी हैं। चंद्रशेखर जी, ये बताइए कि कितना आ, सरकार यहाँ काम कर रही है, आपको क्या लग रहा है, क्योंकि आप फील्ड में रहते हैं?
देखिए, अभी के समय में किसान बिल्कुल ही अपने आप को असहाय महसूस कर रहा है। यहाँ पर माने भ्रष्टाचारी है और इसके चलते हम किसान जो है दबते जा रहे हैं, उद्योगपति है वो बढ़ते जा रहा है। इसमें जो है बहुत बड़ा आक्रोश है किसान को। आज जो है किसान का खाद देखिए, किसान का जो यूरिया खाद अभी के समय में माने दो सौ छियासठ रुपया बोरी जो है यूरिया खाद का सरकारी रेट है, लेकिन यहाँ 400 अभी आपको बताया 420 में खरीदे। निवेदन करते हैं भारत सरकार और राज्य सरकार से कि किसानों की समस्या को समझें और उसके दुख दर्द को समझें, तभी देश का विकास होगा। किसान ही यहाँ का रीढ़ है।
सिंचाई की क्या व्यवस्था, इधर आइएगा जरा।
सिंचाई का का यही है, पानी का दिक्कत है, पानी नहीं हो पाता है, साधन नहीं है उसका, यही है सिंचाई का।
सिंचाई की व्यवस्था यहाँ पे नहीं है।
नहीं है।
तो बड़े अपेक्षा के साथ आप आ, आ, विधायक से मंत्री तक का पद तक ही किए होंगे, कृषि मंत्री बने हैं, ठीक है, आपके विधायक, तो अपेक्षा तो कुछ होगा ना?
अच्छा है, कह रहे हैं जे सिंचाई के लिए व्यवस्था होना चाहिए और क्या।
कुल मिलाकर ये समझ सकते हैं कि समस्या जस का तस है। कैमरा सहयोगी एमडी इसाक के साथ कुणाल शांतनु, kashish news, DUMKA.